हेलो मॉमी एंड डैडी, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। जैसे कि फ्रेंड्स, आप सबके कमेंट्स आ रहे थे कि बच्चे को janmaghunti कैसे दें, कितनी मात्रा में दें, क्या न्यूबॉर्न बेबी को janmaghunti दे सकते हैं, कितने महीने के बच्चे को janmaghunti दे सकते हैं और बच्चे को janmaghunti कब कब दे सकते हैं, क्या बच्चे को कंटिन्यू janmaghunti दे सकते हैं। ये सारी बातें इस video में मैं आपको बताऊंगी। मतलब आपके सारे सवालों के जवाब इस video में मिलेंगे। मतलब कि janmaghunti से जुड़ी पूरी इंफॉर्मेशन आज मैं आपको इस video में देने वाली हूँ। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर video को आप पूरा देखेंगे तो आपको एक एक चीज समझ में आएगी, इसीलिए video को एंड तक देखिएगा। और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी है उसको भी दबा लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स, आप सबको पता है कि janmaghunti जो होती है एक आयुर्वेदिक औषधि होती है, बच्चे के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होती है। इसमें ऐसे बहुत से गुण होते हैं जो बच्चे की सारी प्रॉब्लम्स को खत्म कर देते हैं। पुराने टाइम से देते आ रहे हैं सभी अपने अपने बच्चों को। हमें भी अपनी अपनी मम्मी ने janmaghunti पिलाई हुई है, तो बहुत टाइम से ही janmaghunti पर एक भरोसा है हर फैमिली में, ठीक है। तो आप भी अपने बच्चे को janmaghunti दे सकते हैं। आपके बच्चे को अगर कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, क्योंकि बच्चे को अगर कोई प्रॉब्लम होती भी है तो हमें तो समझ में आता नहीं है कि बच्चे को क्या दिक्कत है। बच्चे को जो प्रॉब्लम होती है वो तो बच्चा अपनी रोकर ही जाहिर करता है। अब हमें तो समझ में आता नहीं है कि बच्चे को आखिर प्रॉब्लम कहाँ है। तो आप बच्चे को बिना प्रॉब्लम समझे भी janmaghunti दे सकते हैं। जरूरी नहीं कि बच्चे को कोई दिक्कत हो तभी आप janmaghunti दें। वैसे तो janmaghunti बच्चे को दी जाती है कि जैसे बच्चे को जो भी पेट से जुड़ी समस्याएं हैं उन सब में janmaghunti दी जाती है। जैसे कि पेट में बच्चे को गैस बनने की दिक्कत है, बच्चे को दस्त, उल्टी, कब्ज हो रही है, जिस वजह से बच्चे के पेट में भी दर्द रहता है, तो इन सारी प्रॉब्लम से janmaghunti बच्चे को बचाती है। इसके साथ ही जब सिक्स मंथ प्लस बेबी के जब दांत आने स्टार्ट होते हैं तो दांत के टाइम जो बच्चे को पेन होता है, बच्चा बहुत ज़्यादा परेशान करता है, बच्चे को दस्त लगने लगते हैं, उस टाइम भी आप अपने बच्चे को janmaghunti दे सकते हैं। तो बच्चा जब आपका बहुत ज़्यादा रोता है, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ाता है, बहुत ज़्यादा आपको परेशान करता है, रात में सोता नहीं है, जागता रहता है, तो इसका एक रीज़न हो सकता है कि बच्चे को शायद पेट से जुड़ी कोई प्रॉब्लम हो रही हो। तो आप इस चीज़ से बच्चे को छुटकारा दिलवाने के लिए, मतलब बच्चे के दर्द से, बच्चे के गैस, कब्ज वगैरह से छुटकारा दिलाने के लिए आप बच्चे को janmaghunti दे सकते हैं। इससे क्या होगा, बच्चे को चैन की नींद आएगी, बच्चा अच्छे से सोएगा, क्योंकि बच्चे को कोई दर्द तकलीफ नहीं रहेगी। चलिए, ये तो हमने जान लिया कि बच्चे को janmaghunti क्यों देनी चाहिए। अब ये भी जान लेते हैं कि कितनी मात्रा में और कितने मंथ के बेबी को janmaghunti देना स्टार्ट करना चाहिए। तो फ्रेंड, जैसे ही आपका बेबी एक महीना पूरा कर लेता है, मतलब आपका बेबी एक महीने का हो जाता है, तब से आप अपने बच्चे को janmaghunti देना स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे कि एक से तीन महीने के बच्चे को आप एक एम एल एक एम एल का मतलब होता है जो ड्रॉपर होता है उसके 20 ड्रॉप आप अपने एक से तीन महीने के बच्चे को दे सकते हैं। जैसे कि न्यूबॉर्न बेबी की जो मेडिसिन आती है उसमें एक ड्रॉपर होता है, उस ड्रॉपर से आप 20 बूंद अपने एक से तीन महीने के बच्चे को दे सकते हैं। अब आप लोगों के ऐसे कमेंट्स आते हैं कि मैं बच्चे को janmaghunti पानी से देना है या ऐसे ही देना है, तो आपको बच्चे को janmaghunti देने के बाद पानी नहीं देना है, क्योंकि अभी आपका बेबी सिक्स मंथ का नहीं हुआ है और बच्चे को सिक्स मंथ से पहले आपको पानी नहीं देना चाहिए। तो आप क्या करें, janmaghunti पिलाने के तुरंत बाद आप ब्रेस्ट फीडिंग करा दीजिए। अब बात करते हैं चार से छह महीने के बच्चे को। तो फ्रेंड्स, चार से छह महीने के बच्चे को आप ढाई एम एल तक janmaghunti दे सकते हैं। ढाई एम एल मतलब कि आधा चम्मच, जो आपकी टीस्पून होती है उसका आधा चम्मच आप अपने बच्चे को janmaghunti दे सकते हैं जब आपका बेबी चार से छह महीने के बीच है। तो इस टाइम भी आपको अपने बच्चे को janmaghunti पानी से नहीं देना है। janmaghunti देने के बाद अपना ब्रेस्ट फीड बच्चे को दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। अब बात करते हैं सिक्स मंथ से ट्वेल्व मंथ तक की, मतलब छह महीने से एक साल के बच्चे को आपको janmaghunti कितनी मात्रा में देना है। तो फ्रेंड, छह महीने से एक साल तक के बच्चे को आप पाँच एम एल तक janmaghunti दे सकते हैं, मतलब कि एक चम्मच छह से बारह महीने के बच्चे को आप janmaghunti की दे सकते हैं। janmaghunti आपको दिन में दो बार देना है अपने बच्चे को, ठीक है। और चाहे तो हल्के गुनगुने पानी के साथ आप दे सकते हैं सिक्स मंथ प्लस बेबी को, या फिर नॉर्मल वाटर से भी आप बच्चे को janmaghunti दे सकते हैं। और जैसे आप सबको पता है कि कोई भी मेडिसिन हम यूज करते हैं तो उसको शेक करके देते हैं, तो आपको janmaghunti को भी बच्चे को देने से पहले उसको एक बार अच्छे से शेक कर लेना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपने जान लिया कि आप वन मंथ से ट्वेल्व मंथ तक के बेबी को janmaghunti दे सकते हैं, कितनी देना है, कैसे देना है, आपको ठीक तरीके से पता चल गया होगा। तो I hope ये वीडियो भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। तो वीडियो को जल्दी से लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में जो घंटी है उसको भी दबाएं। मिलते हैं ऐसे एक हेल्पफुल वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए और ऐसे ही देखते रहिए Reshu's baby care. Bye bye, thank you.